Hello and welcome to Renaissance 2.0। मैं हूं shivang bharadwaj और आज हम कवर करेंगे class 12 की Sociology की बुक 1 का chapter 5, patterns of social inequality and exclusions. अगर आपको इस चैप्टर में कोई भी डाउट आता है तो आप मुझसे Instagram पे डायरेक्टली क्लियर कर सकते हो। Instagram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अब चैप्टर शुरू करते हैं। अभी तक हमने देखा कि Social Institutions क्या होते हैं। इस चैप्टर में हम बात करेंगे कि कैसे Social Institutions हमारी सोसाइटी में ineuqality और एक्सक्लूजन क्रिएट करते हैं। ineuqality का मतलब सबको पता ही है, यानी भेदभाव, और एक्सक्लूजन का मतलब होता है लोगों को बाहर रखना। जब हम अपने आसपास देखते हैं तो हम कभी गौर ही नहीं करते कि कितनी ineuqality के बीच हम रहते हैं। जैसे हम देखते हैं कि अमीर घरों में कई गरीब घर के बच्चे काम कर रहे होते हैं, या फिर सड़क किनारे छोटे-छोटे बच्चे कूड़ा उठा रहे होते हैं। आज भी कितने लोग सड़कों पे, रेलवे स्टेशन पे भीख मांगते हैं। ये सारी ineuqality डेली हमारी आंखों के सामने होती है, बट इसके बारे में हम कभी बात नहीं करते, क्योंकि हमारे लिए इतनी कॉमन है कि हमें इनके बारे में फ़र्क ही नहीं पड़ता। हमें ये चीज़ें एकदम नेचुरल लगती हैं, या कभी इनके बारे में हम सोचते भी हैं तो दिमाग में यही आता है कि ये लोग या तो मेहनत नहीं करना चाहते या काम नहीं करना चाहते। पर हम ये भूल जाते हैं कि दुनिया में सबसे ज़्यादा मेहनत का काम करने वालों में गरीब ही आते हैं। आप खुद देख लो, फैक्ट्री में काम करने वाला मजदूर गरीब होता है, बिल्डिंग बनाने वाला मिस्त्री भी गरीब होता है, रिक्शा चलाने वाला, घरों में काम करने वाले सभी गरीब होते हैं, और यही काम सबसे ज़्यादा मेहनत के भी हैं। तो कहाँ है हमारी इगैलिटेरियन सोसाइटी जो बोलती है सब इक्वल हैं और सबको बराबर अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए? अभी हमें ineuqality और एक्सक्लूजन का मतलब पता है, बट इसमें सोशल का क्या मतलब है? तो यहाँ हम इंडिविजुअल लोगों की, यानी किसी एक इंसान की बात नहीं कर रहे, बल्कि लोगों के एक ग्रुप की बात कर रहे हैं। तो जब हम बोलते हैं सोशल ineuqality तो हम किसी एक इंसान की बात नहीं कर रहे, पूरे एक ग्रुप के साथ भेदभाव की बात कर रहे हैं। दूसरा, यहाँ हम इकोनॉमिक या पॉलिटिकल फैक्टर्स की बात नहीं कर रहे। हालांकि हम देखेंगे कि इकोनॉमिक फैक्टर्स का बहुत स्ट्रॉन्ग इम्पैक्ट होता है इन सोशल फैक्टर्स पे। तीसरा, हमें इसमें चीज़ें बहुत सिस्टमैटिक और स्ट्रक्चर्ड तरीके से समझ आती हैं, यानी हमें चीज़ों के बीच पैटर्न दिखता है। अब बात करते हैं सोशल ineuqality की। तो हमारे समाज में सबके पास अलग-अलग सोशल रिसोर्सेज हैं। सोशल रिसोर्सेज यानी पैसा, एजुकेशन, हेल्थ, पावर, ये सब। किसी के पास ज़्यादा है तो किसी के पास कम, है ना। और इन रिसोर्सेज को हम तीन टाइप की कैटेगरी में बांट सकते हैं। पहला, इकोनॉमिक रिसोर्सेज यानी पैसा, गाड़ी, घर।
दूसरा है कल्चरल रिसोर्सेज यानी एडुकेशन या स्टेटस। और फाइनली तीसरा है सोशल कैपिटल, जिसमें आता है समाज में किसके कितने कॉन्टैक्ट्स हैं। और कई बार ये तीनों टाइप्स ओवरलैप भी होते हैं और ये बहुत ऑब्वियस सी बात है। जैसे फॉर एग्जांपल जो अमीर घर से है उसके पास पैसा है और वो अच्छी पढ़ाई अफोर्ड कर सकता है, या फिर अगर किसी के रिश्तेदार बहुत अमीर हैं और इन्फ्लुएंशियल हैं तो वो उनसे अच्छी एडवाइस ले सकते हैं और अच्छी जॉब पा सकते हैं। समाज में इन रिसोर्सेज के अनईक्वल डिस्ट्रीब्यूशन को ही सोशल ineuqality कहते हैं। कुछ सोशल ineuqality लोगों के बीच के कॉमन डिफरेंसेस को दर्शाती है, जैसे कौन कितना मेहनती है और कौन कितना इंटेलिजेंट। फॉर एग्जाम्पल, किसी को अपनी इंटेलिजेंस की वजह से बड़े मुकाम हासिल हो जाते हैं और किसी को बहुत मेहनत करने के बाद वो चीज़ मिल पाती है। But still social inequality in natural differences की वजह से नहीं आती, बल्कि वो आती है समाज की वजह से, सोसाइटी की वजह से। और इसे समझने के लिए सोशियोलॉजिस्ट सोशल स्ट्रैटिफिकेशन नाम के सिस्टम को यूज़ करते हैं ताकि वो लोगों को हायरार्की में बांट के उन्हें समझ सकें, क्योंकि अल्टीमेटली ये हायरार्की ही हमारी आइडेंटिटी और एक्सपीरियंसेस को शेप करती है। स्ट्रैटिफिकेशन वर्ड में स्ट्रेटा का मतलब ही होता है लेयर्स, यानी लोगों को अलग-अलग लेयर्स में डिवाइड कर देना कि किसके पास कितने रिसोर्सेज हैं। तो सोशल स्ट्रैटिफिकेशन का मतलब हो गया रिसोर्सेज के बेसिस पे लोगों का डिवीजन। अब इस स्ट्रैटिफिकेशन में तीन बातें ध्यान रखने वाली हैं। पहला, सोशल स्ट्रैटिफिकेशन हमारे समाज की विशेषता है और सारी सोसाइटी में देखने को मिलती है। हाँ, टाइम टू टाइम चेंज ज़रूर होती है, बट हमेशा रहती है। जैसे पहले के टाइम पे लोगों के पास चीज़ें कम थी तो उनके बीच उन चीज़ों का डिफरेंस भी कम था। आज के टाइम पे जहाँ रिसोर्सेज इतने ज़्यादा हैं, लोगों के बीच उन रिसोर्सेज का डिफरेंस भी उतना ही ज़्यादा है। दूसरा, सोशल स्ट्रैटिफिकेशन पीढ़ी दर पीढ़ी चलती है, यानी जब आप पैदा होते हो तो आपको अपने पेरेंट्स के सोशल रिसोर्सेज नेचुरली मिलते हैं, जैसे उनका नाम, उनका स्टेटस, उनका पैसा। तीसरा और सबसे इंपॉर्टेंट, ये सोशल स्ट्रैटिफिकेशन भरोसे और सोच से चलता है, यानी एक्चुअल में पैसा जैसी चीज़ या स्टेटस जैसी चीज़ टाइम और मेहनत के साथ चेंज हो सकती है। बट अगर किसी ने सोच ही रखा है कि नहीं मेरा यही नसीब है और मेरी पूरी लाइफ ऐसे ही रहने वाली है, तब उसका कुछ नहीं हो सकता। अब कई बार लोग बोलते हैं कि पैसा ही मेन रिसोर्स है जिसकी वजह से समाज में इतनी ineuqality है। तो इस बात में आधी सच्चाई है, क्योंकि पैसे के अलावा भी हमें भेदभाव देखने को मिलता है समाज में, जैसे रिलीजन के बेसिस पे या कास्ट के बेसिस पे या जेंडर के बेसिस पे भी ineuqality होती है, है ना। जैसे फॉर एग्जांपल, आज भी जब शहर में कोई घर किराए पे लेने जाता है, उससे ये पूछा जाता है कि कौन से धर्म के हो, वेजिटेरियन हो या नहीं हो, बैचलर हो या मैरिड हो। तो हमारे समाज में ही इतने प्रेजुडाइसेस हैं कि पैसा तो बहुत बाद में आता है। प्रेजुडाइज का मतलब होता है पहले से ही किसी चीज़ को लेके माइंड मेकअप करना। इसे एक एग्जाम्पल से समझते हैं।
आप अपने स्कूल के क्रिकेट टीम के कैप्टन हो एंड आपकी टीम में एक स्पॉट खाली है जो आपको भरना है। उस पोजीशन के लिए दो लोगों ने अप्लाई किया। एक बच्चा बहुत ज़्यादा अच्छा खेलता है और दूसरा आपका बेस्ट फ्रेंड है। अब आप ऐसे में अपने बेस्ट फ्रेंड को चुनते हो तो उसे ही प्रेजुडाइज्ड कहते हैं। और ऐसे लोगों को जो किसी पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में हमेशा ही प्रेजुडाइज्ड होते हैं, उन्हें स्टीरियोटाइप्स बोलते हैं। जैसे हमारी सोसाइटी में लोग इतने ज़्यादा प्रेजुडाइज्ड हैं कि अगर किसी क्लब में एक लड़के और लड़के की लड़ाई हो रही है तो ऑटोमेटिकली गलती लड़के की बताएंगे कि ये लड़का है, इसी ने कुछ गलत किया होगा। या फिर सड़क पे दो लोगों का एक्सीडेंट हो रखा है जिसमें से एक लड़की है, तो ऑटोमेटिकली गलती लड़की की आ जाएगी, भले ही उसकी कोई गलती ना हो। तो ये होते हैं स्टीरियोटाइप्स। और फाइनली डिस्क्रिमिनेशन मतलब आपको पता ही है, जब हम किसी एक फैक्टर के बेसिस पे लोगों में भेदभाव करते हैं, जैसे कास्ट, रिलीजन, रेस या जेंडर। सोशल एक्सक्लूजन का मतलब होता है रिसोर्स ना होने की वजह से किसी चीज़ में पार्ट ना ले पाना या बाहर हो जाना। एक इंसान का बेसिक हक सिर्फ रोटी, कपड़ा और मकान ही नहीं है, बल्कि बेसिक हेल्थ और एजुकेशन भी है। बट जब रिसोर्स ना होने की वजह से एक इंसान ये अफोर्ड नहीं कर पाता, उसे सोशल एक्सक्लूजन कहते हैं। और ये एक्सक्लूजन ओपनली होता है, सबको पता है कि हो रहा है, बट कोई कुछ नहीं करता, क्योंकि सबको ये नेचुरल और सिस्टमैटिक लगता है। कई बार ये एक्सक्लूजन इतना ज़्यादा हो जाता है कि इंसान का खुद ही मन नहीं करता उसका पार्ट बनने का। जैसे फॉर एग्जाम्पल, पास्ट में दलित्स को मंदिरों में घुसने नहीं दिया जाता था, तो उससे परेशान होके जब उन्होंने धर्म चेंज कर लिया, क्रिश्चियनिटी में, बुद्धिज़्म में या इस्लाम में, तो उन्होंने खुद ही डिसीजन लिया कि हिंदुइज्म से एक्सक्लूड होना है। सबसे पहले बात करते हैं कास्ट सिस्टम की, जिसकी वजह से सोसाइटी में सबसे ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन होता है। आई होप अभी तक कास्ट सिस्टम क्लियर होगा आपको पिछले चैप्टर्स के थ्रू। बेसिकली यहाँ चार कैटेगरी में लोग डिवाइडेड हैं। ब्राह्मण सबसे ऊपर, फिर क्षत्रिय, फिर वैश्य और सबसे नीचे शूद्र। हर कास्ट का एक काम था और उसी हिसाब से वो डिवाइडेड थे। यूजुअली जो हाई कास्ट के थे वो इकोनॉमिकली भी अमीर होते थे और लोअर कास्ट यूजुअली गरीब ही रहते थे। आज के टाइम पे जहाँ कास्ट सिस्टम टेक्निकली ख़त्म हो चुका है, बट स्टिल इसका इफेक्ट हमें कहीं कहीं देखने को मिलता है, ख़ास तौर से रूरल साइड पे। अब जैसे इंडिया में कास्ट सिस्टम है, ऐसे ही अपार्थाइड सिस्टम साउथ अफ्रीका में था, जहां वहीं की मेजॉरिटी पॉपुलेशन को, जो कि ब्लैक थी, उन्हें ही सिटीजनशिप देने से मना कर दिया था। प्लस वो लोग वहाँ ज़मीन नहीं खरीद सकते थे, ना ही गवर्नमेंट की किसी एक्टिविटी में पार्ट ले सकते थे। रेस के बेसिस पे वहाँ डिस्क्रिमिनेशन होता था एंड मिक्स्ड मैरिजेस भी प्रोहिबिटेड थी, ताकि रेस को अलग रख सकें।
नेक्स्ट है अनटचेबिलिटी। तो ये अनटचेबिलिटी कास्ट सिस्टम की ही पैदाइश है। कास्ट सिस्टम में चार कास्ट के अलावा पांचवी कैटेगरी भी थी, जिसे कास्ट का दर्जा नहीं दिया, और ये थे अनटचेबल्स। कास्ट सिस्टम में प्योरिटी और पॉल्यूशन का कॉन्सेप्ट है। हाई कास्ट वाले प्योर और लो कास्ट वाले पॉल्यूटेड। कास्ट सिस्टम में ये माना जाता था कि अनटचेबल्स का पॉल्यूशन छूने से भी फैल सकता है, एंड यहाँ से अनटचेबिलिटी का कॉन्सेप्ट आया था। अनटचेबिलिटी की तीन मेन डायमेंशंस में से पहला था एक्सक्लूजन, यानी इन्हें अलाउड नहीं था अपना खाना या पानी किसी के साथ शेयर करना। दूसरा था ह्यूमिलिएशन। ये जब भी नगर से जाते थे तो इन्हें बोला जाता था कि ड्रम बजाते हुए या थाल पीटते हुए निकले, ताकि हाई कास्ट वाले इन्हें देख ना पाएं। और तीसरा था एक्सप्लॉयटेशन। क्योंकि इनकी हालत इतनी ख़राब थी सोसाइटी में, लोग इनसे फ्री में या बहुत कम पैसों में काम करवाते थे। इन लोगों को कई नाम से बुलाया गया पास्ट में, एंड सभी बहुत डिमीनिंग थे। इसे काउंटर करने के लिए गांधी जी ने 1930 में हरिजन टर्म का इजाद किया। इसका लिटरल मतलब था भगवान के बच्चे। आज के टाइम कॉमनली जो टर्म यूज़ होती है वो है दलित, जिसका मतलब होता है डाउन ट्रॉडन, यानी जिनके साथ अन्याय हुआ हो। अब ये टर्म आम्बेडकर जी ने नहीं ईजाद की थी, बट उनकी फिलॉसफी से काफ़ी मैच करती थी। अब देखते हैं कि सरकार ने क्या इनिशिएटिव्स लिए इससे निपटने के लिए। तो आज़ादी से भी पहले से सरकार ने स्केड्यूल कास्ट और स्केड्यूल ट्राइब के लिए स्पेशल लॉज बना दिए थे, जिसके अंडर इन्हें स्पेशल ट्रीटमेंट मिलता था क्योंकि इनके साथ बहुत ज़्यादती हुई थी। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट पॉलिसी थी रिजर्वेशन पॉलिसी। इसके अंदर स्केड्यूल कास्ट और स्केड्यूल ट्राइब के लिए हर जगह कुछ सीट्स रिजर्व कर दी गई थी जो सिर्फ इन्हीं के लिए यूज़ हो सकती थी, जैसे स्कूल्स में, कॉलेजेस में, जॉब्स में एंड इवन सरकार में भी, यानी लोकसभा और राज्यसभा में भी इनके लिए सीट्स रिजर्व कर दी गई थी। इसके अलावा कई लॉज निकाले गए जिसमें गवर्नमेंट ने किसी भी तरह की अनटचेबिलिटी और डिस्क्रिमिनेशन को बैन कर दिया। इनमें सबसे पहले आया कास्ट डिसेबिलिटी रिमूवल एक्ट 1850। इसके अलावा schedule caste and scheduled tribe prevention of atrocities act आया 1989 में। इवन इसे हमारे संविधान में भी बता रखा है। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 17 किसी भी तरह की अनटचेबिलिटी को अबॉलिश करता है, प्लस वो सब रिजर्वेशंस को एक्नॉलेज करता है जिसकी अभी हमने बात की। पर समझने वाली बात यह है कि एक समाज में गवर्नमेंट अकेले सारे चेंजेस लेके नहीं आ सकती। इसके लिए लोगों की खुद की सोच का बदलना बहुत ज़रूरी है। इस काम में जिन लोगों ने आगे बढ़ के कदम उठाए उनमें से कुछ नाम हैं ज्योतिबा फूले, ज्योतिदास, पेरियार, आम्बेडकर और भी कई लोग।
इसके अलावा 1990 में गवर्नमेंट ने रिजर्वेशंस पॉलिसी में एक तीसरी कैटेगरी भी ऐड की और वो थी ओबीसी, यानी अदर बैकवर्ड क्लासेस। ये वो लोग थे जो ना तो अपर कास्ट में आते थे, ना ही एकदम लोअर कास्ट में, बट इन्हें नीचे ही रखा जाता था एंड इनके साथ भी अन्याय होता था। ओबीसी का इशू 1950 से ही काफ़ी पॉपुलर था एंड इनफैक्ट जवाहरलाल नेहरू की गवर्नमेंट ने फर्स्ट बैकवर्ड क्लासेस कमीशन भी बनाई थी, जिसे काका कलेलकर हेड कर रहे थे। बट उस टाइम ज़्यादा कुछ हो नहीं पाया क्योंकि देश में पॉलिटिकल हालात ठीक नहीं थे। फिर 1978 में दूसरी बैकवर्ड क्लासेस कमीशन बनाई गई, जिसे बीपी मंडल लीड कर रहे थे, इसीलिए इसे आगे जाके मंडल कमीशन भी बोला गया। और फाइनली 1990 में इस मंडल कमीशन के आइडियाज़ को इम्प्लीमेंट किया गया। क्योंकि ये ओबीसी पॉपुलेशन नंबर में बहुत ज़्यादा है, इससे देश की पॉलिटिकल सिचुएशन में काफ़ी चेंजेस आए, क्योंकि इस पॉलिसी के बाद गवर्नमेंट बायस्ड डिसीजन लेने लगी वोट बैंक के लिए। एक सर्वे के अकॉर्डिंग इंडिया की 41% पॉपुलेशन पॉलिटिकली इन्फ्लुएंस्ड है, यानी अपनी नॉलेज के हिसाब से नहीं बल्कि किसी और के इन्फ्लुएंस में आके वोट करती है। इस चीज़ को फर्स्ट कमीशन ने हाईलाइट किया था, बट मंडल कमीशन ने नहीं किया। इसके अलावा ओबीसी में सारे एकदम बैकवर्ड नहीं हैं, कुछ हाई कास्ट ओबीसी भी हैं जिनका सेग्रीगेशन नहीं हो रखा, यानी उन्हें भी वो बेनिफिट्स मिल रहे हैं जो उन्हें नहीं मिलने चाहिए। नेक्स्ट आते हैं आदिवासियों के ऊपर। ये ट्राइबल लोग भी शेड्यूल कास्ट लोगों की तरह ही भेदभाव के शिकार रहे हैं। ये आदिवासी मेनली फॉरेस्ट रिसोर्सेज पे ही डिपेंड करते हैं। तो जब ब्रिटिशर्स आए और उन्होंने देखा कि इंडियन फॉरेस्ट में कितने रिसोर्सेज हैं, उन्होंने कई ट्राइब्स को उन्हीं के घर से बेदखल कर दिया फॉरेस्ट रिसोर्सेज और माइनिंग के लिए। ऐसे ही जब पॉपुलेशन बढ़ती गई तो भी इनकी ज़मीन कम होने लगी, क्योंकि बाहर से लोग इनके एरिया में सेटल होने लगे और ये अपनी ज़मीनें खोने लगे। जब इन लोगों ने विरोध किया ब्रिटिश पॉलिसीज़ का, तब ब्रिटिश गवर्नमेंट ने कुछ नई स्कीम्स निकाली, जैसे उन्होंने कुछ एरियाज़ को एक्सक्लूडेड और पार्शियली एक्सक्लूडेड डिक्लेयर कर दिया, जिसमें बाहर के लोग अलाउड नहीं थे, और गवर्नमेंट इन एरियाज़ पे इनडायरेक्टली कंट्रोल करती थी, जैसे वहीं के लोकल लीडर के थ्रू। बट इन सब में मेन प्रॉब्लम हमेशा यही रही है कि मेन स्ट्रीम लोगों ने इन आदिवासियों को हमेशा अपने मतलब के लिए ही यूज़ किया है। इवन आज़ादी के बाद भी गवर्नमेंट ने पावर जनरेशन और डेवलपमेंट के नाम पे यहाँ डैम्स बनाए, फॉरेस्ट क्लियर करे और इन्हें अपनी जगह और रिसोर्सेज छोड़ के जाना पड़ा। गवर्नमेंट की मेजर प्रोजेक्ट्स जैसे नर्मदा नदी के ऊपर सरदार सरोवर डैम और गोदावरी नदी में पोलावरम डैम ने हज़ारों आदिवासियों को अपनी जगह से हिला दिया। प्लस गवर्नमेंट ने फॉरेस्ट में प्राइवेटाइजेशन पॉलिसी शुरू कर दी, जिससे बड़ी-बड़ी कंपनीज अपने फ़ायदे के लिए फॉरेस्ट को यूज़ करती थी।
आज़ादी के बाद अगर कुछ अच्छा हुआ है इनके लिए तो वो ये कि इन्हें रिजर्वेशन पॉलिसी मिली, जिसकी वजह से ये सोसाइटी में ऊपर आ रहे हैं और हमारे बीच इंपॉर्टेंट पोजीशन ले रहे हैं। और छत्तीसगढ़ और झारखंड को स्टेटहुड मिला आदिवासी मूवमेंट की वजह से। अब बात करते हैं वुमेन इक्वालिटी और राइट्स के बारे में। यहाँ जब हम इक्वालिटी के बारे में बात करते हैं तो लोग ज़्यादातर इसे सीरियसली नहीं लेते, क्योंकि मेन और वुमेन में ऑब्वियस बायोलॉजिकल डिफरेंसेस हैं, तो वो इस इनइक्वालिटी को नेचुरल कंसिडर करते हैं। पर हमें पता है कि ये डिफरेंसेस बायोलॉजिकल नहीं बल्कि लोगों की सोच में है। फॉर एग्जाम्पल, ऐसे कौन से बायोलॉजिकल रीज़न हैं जिसकी वजह से हमें वुमेन ना के बराबर देखने को मिलती हैं सीनियर पोजीशन पे हायरार्की में? अगर वाकई में वुमेन इनकेपेबल हैं घर का हेड कंसिडर मानने के लिए, तो जो सदियों से मेट्रिलिनियल सिस्टम चलता आ रहा है केरला के नायर्स में या मेघालय के खासीज में, वो कैसे चल रहा है? ये सब जेंडर बायस्ड लोगों की सोच की वजह से है। इसीलिए हम जेंडर को भी सोशल ineuqality और एक्सक्लूजन में पढ़ रहे हैं, कास्ट या क्लास की तरह। वुमेन के हक की जो बात शुरू हुई वो हुई थी आज़ादी के बाद, जब इंडिया में मिडिल क्लास सोसाइटी बढ़ना शुरू हुई और लोगों ने महिलाओं के बराबर हक के लिए आवाज़ उठाई, जो कहीं ना कहीं वेस्टर्न देशों से मोटिवेटेड थी। इंडियन वुमेन की हिस्ट्री में पहला मूवमेंट हम बोल सकते हैं कि राजा राममोहन रॉय ने किया था, जब उन्होंने ब्रह्मो समाज में सती को ख़त्म करने की मांग रखी थी। अगर आपको नहीं पता तो सती ऐसा सिस्टम था जहां अगर किसी वुमेन के हस्बैंड की डेथ हो गई है तो उस औरत को अपने पति की चिता के साथ ही जला दिया जाता था और इस पूरी प्रोसेस को सती कहते थे। ऐसे ही एम जी रानाडे ने बॉम्बे प्रेसिडेंसी में वुमेन रीमैरिज मूवमेंट चलाया था। इसमें उन्होंने वेस्ट फिलोसोफर्स की राइटिंग का यूज़ किया, इनफैक्ट अपनी कई पॉपुलर आर्टिकल्स लिखे जिनमें उन्होंने वैदिक प्रूफ्स दिए जिसमें विडो रीमैरिज को अलाउ किया गया था। अगला बड़ा मूवमेंट चलाया था ज्योतिबा फूले ने, जिन्होंने अनटचेबल्स और वुमेन्स एम्पावरमेंट की मांग की थी। ऐसे ही सर सैयद अहमद खान ने मूवमेंट चलाया था मुस्लिम सोसाइटी में रिफॉर्म लाने के लिए। इन्होंने और दयानंद सरस्वती ने बात की थी वुमेन एजुकेशन के बारे में। अब इसमें कई बार लोगों को लगता है कि वुमेन एम्पावरमेंट की बात सिर्फ मेल रिफॉर्मर्स ने की, जबकि ऐसा नहीं है। ताराबाई शिंदे, जो कि एक महाराष्ट्रियन हाउसवाइफ थी, उन्होंने मेल और फीमेल्स के बीच के भेदभाव को लेके आवाज़ उठाई थी अपने आर्टिकल स्त्री पुरुष तुलना में। ताराबाई एक यंग ब्राह्मण विडो थी जिन्हें कोर्ट ने फांसी की सज़ा सुनाई थी क्योंकि उन्होंने अपनी न्यू बॉर्न बेबी को मार दिया था, जो कि इलेजिटिमेट था। अब ऐसे में किसी ने भी उस आदमी को कुछ नहीं कहा जिसका वो बच्चा था, बट सबने सिर्फ फीमेल को ही ब्लेम किया।
एक और एग्जाम्पल है जो है बेगम रोकेया सखावत हुसैन की लिखी गई एक कहानी, जिसका नाम है सुल्ताना's ड्रीम। ये शायद इंडिया की पहली साइंस फिक्शन कहानी थी जिसे एक फीमेल ऑथर ने लिखा था, जिसमें उन्होंने रोल रिवर्सल की बात की थी कि आदमी घर में सब काम करते हैं और औरतें सारे बाहर के काम करती हैं एंड नई नई इन्वेंशंस करती हैं, जैसे बादलों को कंट्रोल करके बारिश करना, उड़ने वाली गाड़ियाँ बनाना। तो जो मेन चेंज आया था वो था जब कांग्रेस ने कराची सेशन में एक डिक्लेरेशन इशू किया जिसमें उन्होंने बात फंडामेंटल राइट ऑफ सिटीजनशिप की, जिसमें था कि सब सिटीजन कानून के सामने बराबर हैं और किसी में किसी टाइप का भेदभाव नहीं होगा, सबको वोट देने का हक होगा और वुमेन को भी पब्लिक ऑफिसेस होल्ड करने की फ्रीडम होगी। नाइनटीन सेवेंटीज़ में वापस वुमेन मूवमेंट शुरू हुए थे, बट इस बार मॉडर्न इश्यूज़ को लेके, जैसे डाउरी बैन या फिर rape of women in police custody या फिर representation of women in media. आज भी कई ऐसे एरियाज हैं जहां हमें वुमेन एम्पावरमेंट की ज़रूरत है एंड टाइम टू टाइम उनके लिए हमें मूवमेंट देखने को मिलते हैं। अब इस चैप्टर का last topic, struggles of disabled. हमारे समाज में बहुत ही रेयर देखने को मिलता है कि हम डिसेबल्ड लोगों की नीड्स का ध्यान रखें, अनलेस एंड अनटिल हमारे परिवार में खुद कोई डिसेबल्ड हो। जहां एक तरफ लोग बात करते हैं कास्ट, क्लास, जेंडर के बेसिस पे भेदभाव की, इनके राइट्स को लोगों ने बहुत रिसेंटली एक्सेप्ट किया, क्योंकि जब भी बात होती है डिसेबल्ड इंसान के प्रॉब्लम्स और चैलेंजेस की, लोग उस पर ध्यान ही नहीं देते। इनफैक्ट जो टर्म्स डिसेबल्ड लोगों के लिए यूज़ होती हैं, लोग उसे एज एन इंसल्ट यूज़ करते हैं दूसरे लोगों का मजाक उड़ाने के लिए। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपने सुना होगा लोगों को बोलते हुए, अबे पागल है क्या, या दिखाई नहीं देता, अंधा है क्या। कहीं ना कहीं लोगों का माइंडसेट भी फिक्स हो रखा है, क्योंकि इंडियन माइथोलॉजी में लोग डिसेबिलिटी को कर्मा से जोड़ देते हैं कि पिछले जन्म के कर्मों की वजह से इस जन्म में ये भोगना पड़ रहा है। सोशल डिसेबिलिटी में एक रिलेशनशिप गरीबी का भी है, जैसे प्रेग्नेंट वुमेन में माल न्यूट्रिशन, प्रॉपर मेडिकल और हेल्थ फैसिलिटीज़ की कमी, प्रॉपर इम्यूनाइजेशन नहीं न्यूबॉर्न बेबीज़ की, इन सब रीजंस की वजह से भी कई बार डिसेबिलिटी देखने को मिलती है। तो यहाँ ख़त्म होता है हमारा फिफ्थ चैप्टर। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों और क्लासमेट्स के साथ शेयर करें। और अगर आप बाकी सब्जेक्ट्स की वीडियोस भी कवर करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Keep learning and I will see you in the next chapter. Thank you.